ओबयाह अध्याएक अध्याएक अधोम को दंड एक ओबयाह का दर्षन अधोम के विशय यहोवा यों कहता है हम लोगोंने यहोवा की ओर से समाचार सुना है और एक दू तन्य जातियों में यह कहने को भेजा गया है दो, उठो हम उस से लडने को उठें कहने वाले, तेरे अभिमान ने तुझे धोखा दिया है, तू मन में कहता है, कौन मुझे भूमी पर उतार देगा। चार परंतु चाहे तू उकाब के समान मुचा उड़ता हो, वरन तारागन के बीच अपना गोसला बनाए हो, तो अभी में तुझे वहां से नीचे गिराऊंगा, यहुवा की यही वानी है। पांच यदी चोड़ दाकू रात को तेरे पास आते, हाई, तू कैसे मिटा दिया गया है, तो क्या वे चुराए हुए धन से त्रिप्त होकर चले न जाते, यदी दाक के तोड़ने वाले तेरे पास आते, तो क्या वे कहीं कहीं दाक न छोड़ जाते, छे परंतु ऐसाव का धन कैसे खोच कर लूटा गया है, उसका गुप्त धन कैसे पता लगा लगा कर निकाला गया है, साथ जितनों ने तुझ से वाचा बांधी थी, उन सभूने तुझे सीमा तक धकेल दिया है, जो लोग तुझ से मेल रखते थे, वे तुझ को धोखा देकर तुझ पर प्रबल हुए हैं, और जो तेरी रोटी खाते हैं, वे तेरे लिए फंदा लगाते हैं, उसमें कुछ समझ नहीं है। याकूब पर किया, तु लज्जा से धपेगा, और सदा के लिए नाश हो जाएगा। तेराल तुझे उच्छित नहीं था कि मेरी प्रजा की विपत्ती के दिन तु उसके फाटक में घुस्ता, और उसकी विपत्ती के दिन उसकी दुर्दशा को देखता रहता, और उसकी विपत्ती के दिन उसकी धन समपत्ती पर हाथ लगाता। पंद्रह क्योंकि सारी जातियों पर यहोवा के दिन का आना निकट है। जैसा तूने किया है, वैसा ही तुझ से भी किया जाएगा, तेरा व्यवहार लोटकर तेरे ही सिर पर पड़ेगा। सोलह जिस प्रकार तूने मेरे पवित्र परवत पर पिया, उसी प्रकार से सारी जातिया लगातार पीती रहेंगी, वरनवे सुड़क सुड़क कर पियेंगी, और ऐसी हो जाएंगी जैसी कभी हुई ही नहीं। इसराइल की विजय सत्रह परंतु उस समय से उन परवत पर बचे हुई लोग रहेंगे, और वह पवित्रिस्थान ठहरेगा, और याकूब का घराना अपने निजभागों का अधिकारी होगा। अठारह तब याकूब का घराना आग, और यूसुफ का घराना लौ, और एसाव का घराना खूंटी बनेगा, और वे उनमें आग लगाकर उनको भस्म करेंगे, और एसाव के घराने का कोई ना बचेगा, क्योंकि यहोवाही ने ऐसा कहा है। उन्नीस दक्खिन देश के लोग एसाव के पहाड के अधिकारी हो जाएंगे, और नीचे के देश के लोग पलिष्टियों के अधिकारी होंगे, और यहुदी, एफ्रेम और सामरिया के देहात को अपने भाग में कर लेंगे, और बिन्यामीन गिलाद का अधिकारी होगा। 21 उद्धार करने वाले एसाव के पहाड का न्याय करने के लिए सियुन परवत पर चड़ाएंगे और राजय यहवा ही का हो जाएगा.